कक्षा छह विषय संस्कृत पाठ चौदह दुग्धम सर्वदा लाभप्रदम। इसका अर्थ कुछ इस प्रकार है। दूध हमेशा फायदेमंद होता है। गोदुग्धम बुद्धिवर्धकम पौष्टिक रोगहरम शीतम मधुरम रसायनम। इदम तृषम शमयति क्षुधम च। दुग्धम सर्वदा लाभप्रदम। दधि सर्वथा लाभप्रदम। इदम कृशताम अपहरति। नक्तम दधि न भुञ्जीत। दिने अपि घृतेन, मधुना, शर्करया, मुद्गसूपेन आमलकेन सा संयुक्तम इदम अनेकान् रोगान् हरति। तक्रम उदररोगान् दूरीकरोति। पाण्डुरोगे च इदं विशेषेण हितकरम्। नवनीतं बुभुक्षां वर्धयति, अरुचिं नाशयति, हृदयं सबलं करोति। घृतं स्मृतिं बुद्धिं शक्तिं च पोषयति, वातं पित्तं जीर्णज्वरं च नाशयति। विधिपूर्वकं प्रयुक्तं घृतं सहस्रगुणितं लाभकरं भवति। इस पाठ का अनुवाद कुछ इस प्रकार है। गाय का दूध बुद्धिवर्धक, पौष्टिक, रोग निवारक, शीतल मीठा रसायन है। ये प्यास और भूख मिटाता है। दही बिल्कुल फायदेमंद है। इससे दुबलापन दूर हो जाता है। रात के समय दही का सेवन न करें। दिन में भी इसे घी, शहद, चीनी, शहद का सूप और सिरके के साथ मिलाकर पीने से कई बीमारियां दूर हो जाती हैं। गन्ना पेट की बीमारियों से छुटकारा दिलाता है और यह पीलिया रोग में विशेष लाभकारी है। ताज़ा लाया हुआ भोजन भूख बढ़ाता है, स्वादहीनता को नष्ट करता है, हृदय को मजबूत करता है। घी स्मृति, बुद्धि और बल को पोषण देता है तथा वायु, पित्त और जीर्ण ज्वर को नष्ट करता है। विधि के अनुसार प्रयोग किया गया घी हजार गुना अधिक लाभकारी होता है। मात्रानुसारं भोजनं कर्तव्यम, अतिमात्रं गृहीतम अमृतम अपि विषम भवति। इसका अनुवाद कुछ इस प्रकार है। मात्रा के अनुसार ही खाएं। अधिक मात्रा में लिया गया अमृत भी विषैला होता है।